तो जी बाज़ार में आ गई है मेथी और मेथी का आपको पता ही है कितने फ़ायदेमंद है हमारे शरीर के लिए भी और बालों के लिए। तो मेथी खूब खाइए सीज़न में, हमारी की तरह हमने दो तीन बार बना भी ली है। तो ईशांत गया भाई, ईशांत का टाइम हो चुका था और मास्टर जी का भी टाइम हो गया है, पर इनके ना पेन गुम हो गए हैं तो पेन ढूँढने में लगे हैं। हेलो जी, नमस्ते, राम राम, आदाब, सत श्री अकाल। होप कि मेरा यूट्यूब परिवार और जो नए मुझे देख रहे हैं सभी के सब ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपने कामों में व्यस्त होंगे। और मैं परमिंदर स्वागत करती हूँ आपका एक और नए व्लॉग में। आज का व्लॉग काफ़ी अच्छा है। तो master ji bye bye <laughs> master ji को बाय बाय कर देते हैं। तो इनके जाने के बाद मैं लग जाती हूँ अपने काम में। तो कोई भी काम आसान नहीं होता, काम को आसान बनाया जाता है, कोई भी काम मुश्किल नहीं होता, उसको आसान किया जाता है। सभी काम मुश्किल होते हैं। तो बहुत से कमेंट आते हैं, दीदी आप इतना काम करते हो, आप लगे रहते हो, बहुत काम करते हो, बहुत कपड़े धोते हो, हमसे तो नहीं होता। तो वही है, जैसी आदत डालो वैसी ही आदत डल जाती है। तो और हम औरतों को तो होता ही है, ये भी कर ले वो भी कर ले, मतलब आराम से बैठना होता ही नहीं है। तो इनके जाने के बाद मैं किचन से ये जो भी सलफ पे डिब्बे थे उनको उठाने लगी हूँ। बर्तन वगैरह वैसे मैं बाद में साफ़ करूँगी और बाकी का तो मैं काम बाद में करूँगी। बस सलफ से मैं थोड़ा सा ये साफ़ सा कर रही हूँ ताकि बाद में जब पोछा लगेगा तो मुझे ये ना लगे कि हाँ अभी किचन में तो काम पड़ा है, बस ये रहेगा हाँ बर्तन बर्तन करना है मुझे किचन में बाकी। तो मैं इस रूम में आई थी इधर मंजा देखने के लिए कि यहाँ मंजा लगा देती हूँ और गेहूँ सूखना डालनी है। तो जाते जाते मैंने सोचा चलो आई तो हूँ, चलो ये बेडशीट भी ठीक कर देती हूँ। तो जो भी काम आगे आए उसी काम को पहले कर दीजिए मेरी तरह। तो ये बेडशीट जब मैंने इस बेड की रूम की डीप क्लीनिंग की थी तो बेड की भी हुई थी। तो ये बेडशीट मुझे तब मिली थी, मैंने बताया भी था कि मुझे दो तीन बेडशीट भी मिली है। और तो ये उनमें से एक ये भी थी और इसके पिल्लो कवर भी मुझसे गुम हो गए थे तो वो मुझे मिल चुके हैं। देखिए बेडशीट का रंग तो फीका हो चुका है और पिल्लो कवर देखो कितने डार्क हैं। तो मतलब मैंने ऐसी कोई भी ऐसा सामान नहीं छोड़ा जिसमें हाथ ना निकाला हो, किचन में भी और इस रूम में भी। ये दो रूम मेरे हो चुके हैं। तो अब आगे जाके ज़्यादा मुश्किल नहीं होगी। तो मैं ये ले आई थी मंजी, मंजा, चारपाई। तो इस पे गेहूँ को सूखना डालेंगे और आज मेरा पूरा ध्यान यहीं रहेगा। गेहूँ के ऊपर गेहूँ सूखना डालनी है, क्योंकि यहाँ गेहूँ तो मैं डाल दूँगी पर कबूतर भी बहुत आते हैं तो उनको देखना पड़ेगा कि गेहूँ ना ख़राब कर दें। गेहूँ खा लेंगे तो कोई डर नहीं है, पर कबूतर जहाँ भी बैठते हैं वहाँ गंद भी करते हैं, तो उस बात के लिए ध्यान रखना पड़ेगा। तो कभी दरवाजे के पीछे से, कभी खिड़की में से, कभी पर्दे के पीछे से। तो काम तो मैं घर के अंदर करूँगी पर मेरा ध्यान आज बाहर ही रहेगा। <laughs> तो काम भी होते रहेंगे और गेहूँ का ध्यान भी रखा जाएगा। तो गेहूँ तो डाल दी भाई सूखना जितनी चाहिए थी, तो जो बच गया उसको फ़िलहाल यहीं रख देते हैं और पोछा लगाने वाला काम शुरू कर देती हूँ। तो सबसे पहला काम अब यही है कि यहाँ पोछे शुरू कर देते हैं और इस रूम से पोछा लगाना शुरू कर दिया। और दीवार देखो भाई पीछे, वो बताना कि कैसी लगी। ये पेंट भी मैंने खुद ही किया है। तो आज पोछा वाइपर से लगेगा और कल पोछा नहीं लगेगा, तो जब परसों पोछा लगेगा फिर हाथ से पोछा लगाएंगे। तो मैं सारे काम खुद से ही करती हूँ। तो <clears throat> वही है, <clears throat> बत्तीस का फार्मूला चल रहा है, बहुत से इस पे काम कर रहे हैं यूट्यूबर बत्ती के फार्मूले पे। तो हमारा तो यही बत्ती का फार्मूला है भाई, इसी से हम तो अपना वज़न कम कर लेते हैं, इतना काम हो जाता है। तो वही है, अपना घर का काम कीजिए, मस्त रहिए, कोई भी फार्मूले की ज़रूरत नहीं होती है ना। तो डाइट प्लान की भी कोई ज़रूरत नहीं होती, अपने काम में व्यस्त रहिए और देखिए आपका शरीर <laughs> कैसे काम करता है फिर, है ना। जैसी आदत लगाओ वैसी ही आदत हो जाती है। तो हम तो भाई ना कुछ छोड़ते हैं और ना ही कुछ मतलब जैसे डाइट प्लान करते हैं भी ये नहीं खाना वो नहीं खाना और पता नहीं क्या क्या करते हैं भाई। बहुत से यूट्यूबर आए हैं बत्ती का फार्मूला लेकर, पर वो मेरी समझ से बाहर है। अपना तो यही है जैसा भी है।
और सुबह वॉक पे भी जाती हूँ भाई, घूमने मैं ज़रूर जाती हूँ और इसीलिए जल्दी उठ जाती हूँ और जल्दी अपने काम घर के जो भी है समाप्त कर देती हूँ। तो वो बेडरूम हो गया था, ईशांत का रूम हो गया और ये सोफ़ा एरिया। अब सोफ़ा एरिया इधर से करके तो मैंने सोचा साथ के साथ इनको झाड़ भी देती हूँ और जो इनके कवर हैं उनको भी साफ़ कर देती हूँ। सुबह टहलना भी बहुत ज़रूरी है, अगर आपको ठीक रहना है ना तो सुबह जल्दी उठ जाओ, इसमें क्या है है ना। बस थोड़ी सी देर दिक्कत होती है, थोड़े दिन होती है, थोड़े से टाइम जब आप उठोगे और थोड़े से दिन फिर खुद ही आदत पड़ जाती है। ईशांत भी अब तो जाने लगा है। तो जी यहाँ से साफ़ कर देते हैं और यहाँ से साफ़ करने के बाद फिर देखते हैं जाएंगे दूसरे रूम में। और आज बाल खुले पड़े हैं तो मैंने परसों पोछा लगाया था ना, मैंने बताया था कि अगले दिन जब श्राद्ध था तो शाम को मैंने पोछा लगाया था, है ना। तो उस टाइम ना मुझे गर्मी आई हुई थी और उसमें ही गर्मी आई हुई में मैं नहा ली, तो मुझे थोड़ा सा ऐसा महसूस हुआ जैसे गर्म सर्द हो जाता है, बुखार सा हो जाता है। तो थोड़ा सा आज वो भी <laughs> इतनी फुर्ती सी नहीं थी, लग रहा था कि जैसे बुखार है, पर मैंने वही एक ले ली थी अपनी टैबलेट, तो फिर उसके बाद लग गई थी अपने काम में। वैसे बुखार आजकल चला हुआ है भाई, तो अपना अपना आप सभी भी ध्यान रखिए, टाइम पे अपना खाना पीना दवाई वगैरह ले लीजिए भाई, जिनको भी ऐसा लगे तो फिर आगे चल के दिक्कत नहीं आती। तो जी यहाँ से भी साफ़ करते करते चलेंगे अब। आ, मेरी किचन और एक रूम रह जाता है लास्ट। और ये जो पोचे में मैंने कपड़ा लिया है ना, ये भी मतलब पोचा लगाने में ना इतनी मेरी हेल्प करता है कि जल्दी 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 पोचा लगता है भाई इससे। बहुत मतलब कूड़ा ये सारा पकड़ता है। तो मैं ऐसा ही कपड़ा लेती हूँ भाई। पहले आपने देखा होगा मैंने एक टावल ले लिया था, नया ही टावल था, उसको काट दिया था, वो भी अभी है मेरे पास, पर ये उससे भी अच्छा है। तो जैसे धूल मिट्टी सारी खींच लेगा, सारी पकड़ लेगा और मतलब स्लिप ना, फर्श पे बहुत ज़्यादा स्लिप होता है तो फटाफट इससे ना बहुत ही आसानी से पोछा लग जाता है और बहुत ही कम टाइम में।
वो तो थोड़ा सा कैमरा सेट करना पड़ता है तो थोड़ा टाइम लग जाता है तो नहीं तो ये ना इससे पोचा और मैंने इस तरह के ये काफ़ी सारे कपड़े रख लिए हैं, इनको वेस्ट नहीं करेंगे। जब ये ख़राब होएगा तो दूसरे ले लेंगे। ये सोफ़े के कवर थे थोड़ा बूर से वाले हैं ये और मतलब पुराने थे और मैंने सोचा चलो इनको ऐसे इस्तेमाल करेंगे तो ज़रूरी नहीं है कि हमने बाज़ार से साठ, सत्तर, अस्सी रुपये का, सौ रुपये का पोचा लेके आना है। ये भी बहुत अच्छे से कोई ऐसा कपड़ा हो ना तो आप भी इस्तेमाल करके देखना, काम कितना आसान हो जाता है और इससे पोचा लगाते हुए दिल भी दिल भी खुश हो जाता है। बहुत अच्छे से साफ़ होता है। जब मैंने दीवार पे पेंट किया था ना, थोड़ा सा इस पे पेंट गिर गया था। वैसे पेंट छूट नहीं रहा इससे, वैसे ही इसमें कलर नज़र आ रहा है आपको। वैसे ये बिल्कुल फर्स्ट क्लास और बिल्कुल ठीक है, स्लिप होने वाला एकदम और गंद पकड़ने वाला, <laughs> जो भी धूल होती है ना एकदम से पकड़ लेता है, बाल वगैरह जैसे। तो तो यहाँ से भी हमारा हो चुका है और फिर चलते हैं किचन में। किचन में बस वही है, किचन में ज़्यादा नहीं है है ना? जो मेन मेन था, बड़ा बड़ा था, वो हमारा सारा हो चुका है साफ़। किचन में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो पता नहीं मेरे दिमाग में क्या चलता रहता है। अब यहाँ खड़ी होके मैं पता नहीं क्या सोचने लगी थी। सोचने में ये लगी थी कि आज ये जितने भी मतलब ये फूल वगैरह रखे हैं, इनको भी धो देती हूँ। पर फिर मैंने सोचा नहीं, आज नहीं धोएँगे, इनको धोएँगे कल। कल का भी फिर व्लॉग बन जाएगा हमारा। कल के लिए भी कुछ काम छोड़ना चाहिए। तो और राशन भी कल ही डलेगा, आज नहीं डालूँगी। आज मेरा मूड नहीं है, बाकी आज सारी साफ़ सफाई जितनी भी है वो कर देंगे। घर मतलब चमक जाते हैं जब अपने आप से काम करो और बहुत फ़र्क नज़र आता है जब मेड आती है और काम करती है। ये सफाई आपको देखने को नहीं मिलेगी, चाहे आप खुद से भी कर लो, मेड के मेड के जाने के बाद चाहे आप खुद से भी कर लो, पर आपको ऐसी सफाई नज़र नहीं आएगी जैसी मतलब हम अपने आप अपने हाथों से अपने दिल से करते हैं ना। <laughs> तो मन से करते हैं, खुश होके करते हैं, तो वो सफाई आपको देखने को नहीं मिलेगी। वो सफाई आपको देखने को तभी मिलेगी जब आप अपनी खुशी से अपने घर का काम करते हो।
तो ये है बात। और पोचा वगैरह सारा ख़त्म काम। तो अब करूँगी मैं यहाँ से सेल्फ़ वगैरह साफ़। तो आटा निकाल के रख दिया और मैंने कहा था ना बस अभी किचन का मैंने जो मोटा मोटा सा सामान था, डिब्बे वगैरह, वो तो रख दिए था, बाकी अभी किचन मेरी ऐसे ही थी। बस अब यही हो गया है कि सारे घर चमक गए हैं, बस किचन मेरी रह गई है चमकाना तो किचन को भी चमका देते हैं। थोड़े से जो बर्तन हैं टोकरे में उनको निकाल देते हैं। हाँ और बर्तन ना मैंने बाहर बहुत कम कर दिए भाई, यानी कर दिए क्या, बाहर ना मैंने बहुत कम बर्तन रखे हैं और जो बाकी के बर्तन हैं उनको पहुंचा दिया अंदर, मतलब जहाँ तक हाथ ना हमारा जाए उन पे कोई हाथ ना डाले बर्तनों पे, क्योंकि जितने ज़्यादा बर्तन बाहर होते हैं ना फिर उतनी ही ज़्यादा किचन में भीड़ भड़ाका सा हो जाता है। तो फिर तीन बंदे तो हैं हम, तो मैंने बर्तन बाहर कम ही रखे हैं। और सच में भाई बर्तन अंदर रख के ना ये जो फालतू के बर्तन थे, इतने सारे बर्तन मैंने निकाले हुए थे, आपको पता ही है पिछले व्लॉग में मेरे देखना। तो जब से मैंने बर्तन मतलब रख दिए ना फालतू के उठा के ना, मेरा काम किचन का ना बहुत कम हो गया भाई सच में। मुझे भी यकीन नहीं होता कि इतना मतलब कम कैसे हो गया और कैसे इतने बर्तन गंदे हो जाते थे। वही है किचन में जितने भी बर्तन होते हैं ना, ना ना करते भी सारे गंदे हो जाते हैं। और अब देख लो मैंने कम बर्तन बाहर रखे हुए हैं, फिर काम भी चल रहा है। <laughs> ये नहीं है कि हाँ बर्तन नहीं है ढूंढने पड़ेंगे, हाँ हमें कुछ लेना है तो बर्तन कहाँ, तो बर्तन भी हैं, ऐसी बात नहीं, पर जितने की ज़रूरत हो ना बस उतने ही बाहर रखो। अब जैसे कोई आएगा तो फिर ज़रूरत पड़ेगी भाई निकाल लेंगे और बर्तन, बाकी तो हम तीन बंदे हैं फ़िलहाल, आपको पता ही है, तो तीन बंदों के <laughs> देख लो है ना, तो ज़्यादा बर्तन नहीं रखने बाहर। तो वही है, मेरा काम बहुत आसान हो गया इससे। तो जी किचन की भी डीप क्लीनिंग आपके सामने हो गई थी। और किचन में ना कोई भी ऐसा छोटे से छोटा भी कोई ऐसा सामान नहीं है जिस पे मेरा हाथ ना लगा हो। तो किचन की भी डीप क्लीनिंग मेरी हो चुकी थी। अब बाकी मेरे ज़्यादा काम नहीं बचा है, बस जो हमारे कर्टन वगैरह हैं ये धोने हैं, तो देखते हैं कब इनका नंबर लगेगा। वैसे मैं इनको बोल रही थी कि उतार दो इनको, फिर प्रेस वगैरह भी करवानी है इन पे हो जाएगी, तो देखते हैं ये कब उतारेंगे या फिर अपने आप ही उतारने पड़ेंगे तभी काम होगा, क्योंकि इनके भरोसे कोई काम नहीं होता भाई।
तो ये काम भी मुझे लगता है मुझे खुद ही करना पड़ेगा कर्टन उतारने वाला। तो देखते हैं कब कर्टन की बारी आती है। वैसे कल मैं फ्री हूँ, कल इतना काम नहीं है मेरे पास। शायद एक रूम के मैं कल भी कर सकती हूँ, पक्का नहीं। देखते हैं कैसा रहेगा, क्या होएगा। तो लग गई थी मैं सल्फ वगैरह करके, किचन सारी साफ़ सुथरी करके लगी थी। फिर ये बर्तन थे जो इनको साफ़ करने, और अभी दिखाते हैं आपको मेरे टोकरे में कितने बर्तन मिलेंगे आपको। <laughs> ना? तो वही तभी मैं कह रही हूँ काम बहुत आसान हो जाता है भाई। तो क्योंकि हम एक ही प्लेट में तो खाना खा लेते हैं, है ना? तीन बंदे हैं, एक प्लेट में तो इसलिए खाते हैं, जैसे ईशांत ने खाना खाया क्योंकि सबसे पहले ईशांत खाता है, फिर उसी प्लेट में उसके पापा खा लेते हैं <laughs> और अगर मौका मिलता है तो मैं भी उसी प्लेट में खा लेती हूँ, नहीं तो फिर एक प्लेट और गंदी होती है। अभी आपने देखा होगा दो प्लेटें थी बस, है ना, और गिलास कप बस, इतने से बर्तन, कढ़ाई। तो जो भी सब्जी वब्जी बची थी वो मैंने निकाल के रख दिया, आटा निकाल के रख दिया, तो सिक भी कर देते हैं साफ़। तो मैं खिड़की में से देख रही थी कबूतर तो नहीं आए बाहर गेहूँ पे, तो सिक भी कर देते हैं साफ़। तो ये है जी, इस तरह से हमारा काम समाप्त हो जाता है जल्दी से। तो और सभी को पता है भाई, जब भी मैं किचन का काम करके बाहर निकलती हूँ तो एक गिलास मेरा पानी का ज़रूर होता है और मैं वो आराम से बैठ के तसल्ली से धीरे धीरे पीती हूँ। तो ये आदत भी बहुत अच्छी है, तो ये भी आप अपना सकते हो आदत, है ना। <laughs> तो धीरे धीरे पीना चाहिए ऐसे ही बैठ के आराम से। तो सारे काम तो भाग दौड़ में करते हैं ना, तो ये पानी वाला काम तो तसल्ली से कर लो। और अभी चलते हैं नहाने, फिर उसके बाद फ्री। और अभी वीडियो के जो लास्ट में दो वीडियो लगाऊंगी, देखना कैसी है कैसी नहीं।